Hello friends, welcome to Urmi's innovations. Friends, आज मैं आप सभी के सामने लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले लिया है मैंने दो प्याज, जिन्हें छीलकर मैंने लंबा काट लिया है। अब हम इन्हें एक बोल में डालेंगे। आधा कप चावल का आटा, इसे भी हम ऐड करेंगे, और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई। फ्रेंड्स, आप डालेंगे इसमें ड्राई मसाले। आधा चम्मच हल्दी लेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और दो चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब इन सभी को स्पून से मिलाएंगे। फ्रेंड्स, स्पून को साइड में रखेंगे और हाथ से थोड़ा-थोड़ा मसलते हुए इसमें पानी डालेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि एक तो इसमें बहुत कम पानी लगेगा, दूसरा प्याज खुद पानी रिलीज करता है, तो ये चीज़ें ध्यान में रखते हुए हमें मीडियम टाइट डो बनाना है। डो रेडी हो चुका है, दस मिनट इसे रेस्ट के लिए रखेंगे। फ्रेंड्स, जब तक हमारा डो रेस्ट पे रखा हुआ है तब तक हम गैस ऑन करके एक पैन रखेंगे और उसमें ऑयल डालकर गर्म होने के लिए लो फ्लेम पर रख देंगे। दस मिनट हो चुके हैं, आटे को चेक कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आटा पहले से थोड़ा सॉफ्ट हो गया है। इसे एक बार हम फिर से मल लेंगे और अब दो भागों में डिवाइड करके इसके छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे, जैसे हम रोटी के लिए बनाते हैं। और इन सभी पेड़ों को गोल शेप देंगे। सारे पेड़ों को हम इसी तरीके से तैयार करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, सारे पेड़ों को हमने गोल शेप दे दिया है। फ्रेंड्स, ऑयल गर्म हो चुका है, तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अब हम टिक्कियों को दूसरी तरफ पलटेंगे और ध्यान रहे गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू लो ही रखना है। फ्रेंड्स, टिक्कियों को हमने डीप फ्राई नहीं किया है, इन्हें हमने सेलो फ्राई किया है और इन्हें फ्राई करने के लिए कम से कम 10 मिनट लग जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, टिक्कियों का कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इन्हें टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे, जिससे इनका एक्सेस ऑयल निकल जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, टिक्कियों का कलर कितना अच्छा आया है और देखने में कितनी सुंदर लग रही हैं और कुरकुरी तो इतनी बनी है कि बस पूछिए ही मत। तो फ्रेंड्स, आवाज़ से आप सभी को पता चल ही गया होगा कि ये कितनी क्रिस्पी और कुरकुरी बनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में बनाकर खा सकते हैं, बच्चों और बड़ों के टिफिन में लंच के लिए रख सकते हैं, या फिर मेहमानों के घर आने पर ये रेसिपी उन्हें बनाकर खिला सकते हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी उन्हें बहुत ही पसंद आएगी। आप इसे सॉस या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, देर मत कीजिए, आज ही आप सभी अपने अपने घरों में इस रेसिपी को बना डालिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आप सभी को ये रेसिपी कैसी लगी है। Thank you.